अब जो हम क्वेश्चन करने वाले ना, थोड़ा सा थ्योरी का पॉइंट है और ये थ्योरी एग्जाम में मैक्सिमम चांसेस होता है आना ही आना रहता है। अगर थ्योरी का कोई पॉइंट आता है ना कंपनी अकाउंट में तो ये थ्योरी देते हैं वो। आपका क्या होता है, सेक्शन 52 सबसेक्शन 2। सर ये क्या कहता है, ये कहता है utilization, utilization of security premium, security premium. Sir security premium का मतलब पहले समझा दो एक बार, फिर सिक्योरिटी प्रीमियम को समझेंगे। जब कभी भी हम शेयर्स को इशू करते हैं, जब कभी भी हम शेयर को इशू करते हैं तो हमें दो चीजें समझना होता है। एक नंबर की बात होता है हमारा कि मैंने 1000 शेयर इशू किए, 2000 शेयर इशू किए, 5000, एक तो नंबर होता है। दूसरा सर ये शेयर कितने का इशू किया, तो कितने का इशू किया वो होता है फेस वैल्यू कि 10 रुपए का एक शेयर है। अब 10 रुपए के शेयर्स को अगर मेरी गुडविल अच्छी है ना तो मैं 10 रुपए के शेयर्स को इससे ज्यादा में भी बेच सकता हूं। फॉर एग्जांपल जो बच्चे थोड़ा बहुत स्टॉक मार्केट से रिलेट करते हैं, आपने देखा होगा एक मोस्ट पॉपुलर पेटीएम है, पेटीएम का एक शेयर कितने का मिला था, किसी को याद है? 1800-1900 के आसपास मिला था, 1809 1900।
अठारह सौ नौ रुपये का।
तो वो शेयर पता है कितने का था? वो था 2 रुपए का शेयर। 2 रुपए का शेयर उसने 1800 रुपए में बेचा था। क्यों? पेटीएम की गुडविल है, आप सभी जानते हैं। तो अगर किसी कंपनी की गुडविल होता है ना और वैल्यूएशन लगाया जाता है मेनली, तो वो कंपनी ना अपने शेयर्स का फेस वैल्यू से हमेशा एक्स्ट्रा पैसे चार्ज करती है पब्लिक से। तो फेस वैल्यू से अगर मैं जो भी एक्स्ट्रा चार्ज करूं, मान लो 10 के बदले मैं आपसे बोलता हूं कि आप मुझे 11 दीजिए, तो यहां 1 रुपए जो कंसीडर किया जाएगा ना वो होगा सिक्योरिटी प्रीमियम। मान लेते हैं कि मेरा कंपनी का शेयर 10 रुपए है और मैं आपसे बोलता हूं कि मैं अपना शेयर दूंगा 2000 रुपए का, तो पता है आपसे सिक्योरिटी प्रीमियम कितने ले लिए मैंने? 1990 रुपए, 1990 रुपए। सेम ऐसे हो सकता है कि मैं आपको अपनी कंपनी का शेयर कितने का दे रहा हूं, मैं अपनी कंपनी का शेयर दे रहा हूं मैं 5000 रुपए का, और 100 रुपए का एक शेयर है, तो यानी 4900 रुपीज क्या है हमारा।
सिक्योरिटी।
तो सिक्योरिटी प्रीमियम समझ में आया? यानी हमारे फेस वैल्यू से जितना भी एक्स्ट्रा पैसा मैं रिकवर करूंगा शेयर होल्डर से, उसे क्या बोला जाएगा?
सिक्योरिटी।
Security premium. सर अब ये सिक्योरिटी प्रीमियम कंपनी को, कंपनी लॉ ने हमें ये परमिशन तो दे दिया कि आप शेयर होल्डर से एक्स्ट्रा पैसे ले सकते हो और उस पैसे को क्या बोलेंगे? Security premium. लेकिन लॉ ने ये बोला कि आपने 10 के बदले 11 लिया ना, 1 रुपए एक्स्ट्रा लिया है ना, या 10 के बदले 2000, तो कितने रुपए एक्स्ट्रा लिए? 990 रुपए। <coughs> लेने के लिए मना नहीं कर रहे, लेकिन यूज नहीं करना इसे। तो लॉ ने रिस्ट्रिक्शन लगा दिया कि इस पैसे को, एक्स्ट्रा पैसे आप पब्लिक से वसूल तो सकते हो लेकिन इस्तेमाल नहीं कर सकते। यानी कंपनी के ऊपर थोड़ी सी लगाम लगाई गई, कह सकते हैं बिल्कुल सिंपल वर्ड में कि ऐसे कंपनी बहुत सारे पैसे ले लिए आपके और पब्लिक के पैसे होते हैं तो धीरे धीरे पैसे आते हैं और उस पैसे का कहीं गलत जगह इस्तेमाल कर रहा है। गलत जगह इस्तेमाल करने का मतलब उन्होंने क्या करा, अपने पर्सनल यूज के लिए इस्तेमाल कर लिया या फिर अपने आ, अलग किसी ऐसे मोटिव में इस्तेमाल कर लिया, किसी को लोन दे दिया, बैड डेट्स वगैरह करा दिया, कंपनी को अच्छे से नहीं चलाया। तो लॉ क्या कहती है, सिक्योरिटी प्रीमियम का यूज आप नहीं कर सकते हो। किसने कहा? लॉ ने। लेकिन जब ऐसा बात बोला गया तो आप समझो जो बंदे प्रीमियम ले रहे थे बोला था जब इसे यूज ही नहीं कर सकते तो लेंगे क्यों? गवर्नमेंट ने बोला लो, लेकिन इसका इस्तेमाल मत करना। फिर गवर्नमेंट लेके आई सेक्शन 52 सबसेक्शन 2। जब हमारा कंपनीज एक्ट 1956 था तब गवर्नमेंट लेके आई थी सेक्शन 76। तो जब कंपनीज एक्ट 2013 आया तो गवर्नमेंट ने उस सेक्शन को रिप्लेस किया और लिया ये सेक्शन 52 सबसेक्शन 2। बोला आपको चिंता नहीं करना, आप प्रीमियम ले रहे हो तो आपको टेंशन किस बात की है कि उस पैसे का क्या करें, यूज कहां करें। गवर्नमेंट ने बोला हम बताते हैं पांच जगह, आप वहां यूज कर लेना। छठी जगह अगर आपको इस्तेमाल करना है तो आप हमसे पहले एक बार परमिशन लेना और हमें लगेगा कि आप पब्लिक के वेलफेयर के लिए कर रहे हो, शेयर होल्डर के वेलफेयर के लिए कर रहे हो, तो हम दे देंगे इजाजत, परमिशन लेके आप कर सकते हो। पांच जगह तो हमसे परमिशन नहीं लेना, हमने लॉ में लिख दिया है, यहां इस्तेमाल करिए आप। तो पांच जगह में सबसे पहले क्या बोला गया, पॉइंट नंबर वन, आपको अंडरराइटर कमीशन, अंडरराइटर कमीशन या फिर प्रिलिमिनरी एक्सपेंस, प्रिलिमिनरी एक्सपेंस को राइट ऑफ करने के लिए। सर अब ये चीज तो बताओ अंडरराइटर कमीशन क्या होता है और प्रिलिमिनरी एक्सपेंस क्या होता है। अभी अभी हमने देखा कि हमारा शेयर कितना बिकना चाहिए, मिनिमम 90%। कितना बिकना चाहिए मिनिमम? अब कंपनी क्या होती है, कई बार फेल हो जाती है बेचने में, तो कंपनी ना एक एजेंट ढूंढती है और उसे ना अपने शेयर्स को बेचने के लिए ठेका देती है। जैसे मेरे कंपनी का मान लेते हैं, मेरी कंपनी इतना ज्यादा पॉपुलर है नहीं तो मैं अपना शेयर्स बेचना चाहता हूं, तो मैंने पब्लिक को बहुत ज्यादा अनाउंसमेंट भी करवाया है, तो पब्लिक बोल रही है कौन खरीदेगा, तो मैं ना एक बीच में ठेकेदार ढूंढता हूं और ठेकेदार होते हैं बैंकर, और बैंकर जैसे कि मान लेते हैं स्टैंडर्ड चार्टर्ड हो गया, आईसीआईसीआई, मैंने बोला भाई तुम मेरी कंपनी के शेयर बिकवाओ, एक शेयर पे हम आपको कमीशन देंगे, मान लेते हैं दस रुपए का शेयर है तो हम तुम्हें पचास पैसे कमीशन दे देंगे, और हम सौ करोड़ शेयर बेचना चाहते हैं, तो आप समझ सकते हो सौ करोड़ शेयर, सौ करोड़ पे पचास पैसे अगर हम लगाएं
पचास लाख।
तो वो भी कितना बन जाएगा हमारा, ठीक है ना। तो कमीशन कितना ज्यादा बन रहा है ना, तो सिर्फ इस कमीशन के पर्पस के लिए सामने वाला जो बैंकर है या सामने वाला फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है मेरी कंपनी के शेयर्स बिकवाने की गारंटी ले लेगा। लेकिन अगर मेरी कंपनी का शेयर, वो क्या करेगा, देखो यहाँ पे रहेगा, कैसे रहेगा, ये मैं हूँ, यानी मैं अपने शेयर बेचना चाहता हूँ, बीच में आ गया बैंक, बीच में कौन आ गया, बैंक, और बैंक के बाद ये पब्लिक है। अब जो कंपनी है, कंपनी के नजर किस पे, सीधा पब्लिक के ऊपर। और कंपनी ने मीडियोटर, मीडियोकर बैंक से बोला कि भाई एक काम कर, तू मेरे सारे शेयर बेच, लेकिन सारे शेयर बेचना है, मैं तुझे कमीशन दूँगा। बैंकर ने बोला मैं ठीक है मैं बेच दूँगा, लेकिन इनकेस पब्लिक ने इसके शेयर खरीदने से मना कर दिया तो बैंकर को खुद खरीदना होगा। कमीशन किस बात की दे रहे हैं? अगर यही कहानी हो कि मैं बेचूं और शेयर ना बिकेगा, बिके और कमीशन, तो मैं कमीशन तो इसलिए दे रहा हूँ ना आपको कि अगर आप शेयर बेचने में असफल रहे तो सारे शेयर आपको खरीदने होंगे। तो ये होता क्या है नॉर्मली, ये भी शेयर को पैसा पब्लिक को बेचता है और ये भी बेचता है, दोनों तरीके से बेचते हैं, तो पब-, शेयर्स क्या हो जाता है हमारा, ओवर सब्सक्राइब भी हो जाता है कई बार। तो जो ये बैंकर है ना, ये बैंकर जो कमीशन ले रहा है उसको जो कमीशन दिया जाता है उसे बोलते हैं अंडर राइटर कमीशन। ये कब दिया जाएगा, शुरू में। दूसरा है preliminary expense. Sir preliminary expense क्या होता है, अब कंपनी बनाना है, कंपनी में जैसे मुझे म-, बनाना है एस के डी लिमिटेड, अगर मुझे कंपनी बनाना है तो कंपनी बनाने का मतलब मुझे सबसे पहले आरओसी के पास जाना पड़ेगा, रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी के पास। रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी के पास जाने के बाद मुझे रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा। कंपनी बनानी है, पता नहीं है कि मुझे मिलेगा नहीं मिलेगा सर्टिफिकेट, सिन मिलेगा नहीं मिलेगा, कमेंसमेंट ऑफ सर्टिफिकेट पता नहीं है, मुझे आरओसी के पास जाना पड़ेगा, जाने का किराया लग चुका है, पेपर फोटोकॉपी करवाया, एमओए बनवाया, पैसा लग चुका है, एओए बनवाया, पैसा लग चुका है। कंपनी बनेगा ही नहीं बनेगा वो बाद में डिपेंड करता है, तो पैसे लग गए ना। कंपनी बनने से पहले के जितने भी खर्चे होते हैं उसे बोला जाता है प्री इनकॉर्पोरेशन एक्सपेंस या प्रिलिमिनरी एक्सपेंस, ठीक है ना, उसे हम क्या बोलेंगे। तो अगर आपने कंपनी बनाया है और अंडर राइटर को पैसा देना है या प्रिलिमिनरी एक्सपेंस को पेमेंट करना है, तो सिक्योरिटी प्रीमियम से अगर आपने पैसा कमाया है तो आप उसको पेमेंट कर दीजिए उससे, समझे बात। दूसरा, पहले पॉइंट में कोई दिक्कत, हम क्या सीख रहे हैं पहले ये तो पता होना चाहिए मुद्दा, क्या सीख रहे हैं हम, प्रीमियम को कैसे यूज किया जाए, समझे। अगले पॉइंट की बात करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट की अगर हम बात करें अंडरराइटर कमीशन के बाद, बोनस इशू, ये भी हमारे सिलेबस का पार्ट है। Bonus issue section 205। Bonus issue के अकॉर्डिंग देखा जाए तो बोनस इशू क्या होता है, फ्री के शेयर, यानी आपके पास अगर 1000 शेयर है और मैं बोलूं वन इस टू वन का बोनस है, यानी 1000 शेयर और दे रहे हैं हम आपको फ्री में। तो जब फ्री में पैसे शेयर्स दे रहे हैं तो कहीं ना कहीं तो हमें पैसे का राइट ऑफ करना पड़ेगा ना उसको। तो शेयर होल्डर से प्रीमियम लिया और शेयर होल्डर को ही दे रहे हैं, तो लॉ बोलती है तो गलती क्या है, दो। तो लॉ ने अलाउड कर दिया कि बोनस इशू भी आप कर सकते हो, यूटिलाइजेशन ऑफ सिक्योरिटी प्रीमियम। समझ रहे हो लॉजिक उनका। नंबर तीसरा, Redemption of debenture. Debenture को रिडीम करने के लिए, मतलब जो डिबेंचर इशू किए हैं उस डिबेंचर के जब पैसे लौटाने होते हैं तो उसको बोला जाता है रिडेम्पशन ऑफ डिबेंचर। जो उस डिबेंचर के पैसे लौटाने हैं उस पैसे को देने के लिए हम सिक्योरिटी प्रीमियम का इस्तेमाल कर सकते हैं। सिंपल सी बात बोले तो बताइए कोई समस्या इसमें। नंबर चार, नंबर चार, <coughs> बाय बैक ऑफ शेयर। ये सारे अपने आपस में अपने आप में चैप्टर है, जो पॉइंट लिख रहा हूं ना, पांच चैप्टर बन जाएंगे आपके सब्जेक्ट के। प्रीलिमिनरी अंडरराइटर का आपका अदर देन कैश में सीखने को मिलेगा, बोनस शेयर के नाम से आपके सब्जेक्ट में अलग चैप्टर, रिडेम्पशन ऑफ डिबेंचर बहुत डिटेल में अलग चैप्टर है, बाय बैक ऑफ शेयर अलग से चैप्टर है। तो ये सारे चैप्टर बनने वाले हैं आपके। तो एक तरीके से चैप्टर याद कर लो तो सेक्शन 52 सब सेक्शन 2 वैसे याद हो जाएगा हमें, ठीक है ना। Buy back of share, buy back of share का मतलब क्या होता है, हम अपने शेयर को खुद खरीदना चाहते हैं। जैसे मान लो मैंने आप सभी को शेयर बेच दिया, दस दस रुपए का बेचा है शेयर। अब कंपनी चाहती है कि आप अग-, आप में से कोई अगर बेचना चाहते हो वापसी दे दो, मैं आपको पंद्रह पंद्रह दूंगा, तो आप शेयर्स वापस मुझे बेच रहे हो तो मैं आपको पंद्रह पंद्रह रुपए रिटर्न कर दूंगा और शेयर्स को मैं वापस खरीद लूंगा। तो मैंने अपने शेयर को खरीद लिया तो इसको बोला जाएगा बाय बैक। डिबेंचर को खरीदेंगे तो क्या बोला जाएगा, रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर। लेकिन शेयर्स को खरीदेंगे तो क्या बोलेंगे, बाय बैक। तो बाय बैक करोगे तो पैसा दोगे ना, कहां से दोगे, सिक्योरिटी प्रीमियम से निकाल के दे सकते हो। ऐसा नहीं है कि आप बैंक से नहीं दे सकते, you can pay by bank, bank से पे कर सकते हो, लेकिन आपके पास ऑप्शन अवेलेबल है सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व में अगर पैसा है तो यहां से निकाल के दीजिए। चार के बाद नंबर पांच, security premium paid on redemption
Of preferential.
of preference share and debenture. यानी अगर आप सिक्योरिटी प्रीमियम पे, अब देखो सिक्योरिटी प्रीमियम का क्या मतलब है, जैसे मान लो मैंने आपसे सौ रुपए लिए और आपको डिबेंचर दिया, ठीक है, तो डिबेंचर इशू हो गया सौ रुपए का, समझ में आ रहा है बात यहां तक। इसके बाद मैंने बोला आपको मैं रिटर्न करूंगा एक सौ पांच रुपए, तो मैं आपको एक्स्ट्रा रिटर्न करूंगा ना, तो रिडम्पशन पे मुझे देना पड़ेगा पांच रुपए एक्स्ट्रा। तो उस पांच रुपए को पेमेंट करने के लिए सौ तो मैं दे सकता हूं, उस पांच को भी पेमेंट करने के लिए मैं सिक्योरिटी प्रीमियम का यूटिलाइजेशन कर सकता हूं। और यहां पे प्रेफरेंस शेयर पे भी अगर ऐसा हुआ तो उसके भी प्रीमियम को पेड करने के लिए कर सकते हैं। मैंने यहां लिखा है बाय बैक ऑफ शेयर्स, तो जब भी बाय बैक ऑफ शेयर्स मैंने लिखा है ना तो ये इक्विटी शेयर के लिए होता है। प्रेफरेंस शेयर का अगर हम पैसा रिटर्न कर रहे हैं ना तो लॉ ने बोला सिक्योरिटी प्रीमियम इस्तेमाल मत कर लेना उसके लिए, सिर्फ किसके लिए कर सकते हो, डिबेंचर के लिए कर सकते हो, इक्विटी के लिए कर सकते हो, प्रेफरेंस शेयर के लिए नहीं किया जा सकता इस्तेमाल। तो ये पांच जगह मैंने बताए थे, पांच पॉइंट है। किस सेक्शन में लिखा है, सेक्शन 52 सबसेक्शन टू में। और ये पाँचों पॉइंट लिखा हुआ है how to वे कहाँ पे आप यूटिलाइज कर सकते हो, और ये सारा आपस में अपने आप में एक चैप्टर है। अब बताओ सिक्योरिटी प्रीमियम का मतलब क्या, एक्स्ट्रा पैसे लेना? एक्स्ट्रा पैसे जब लेंगे तो हमारे लिए फायदे की बात है या नुकसान की बात है? अच्छा, पैसा एक्स्ट्रा लूँगा तो नुकसान होगा, मेरी फीस डबल दे दो भाई सब, ठीक है ना। क्या होगा हमारा फायदा? तो फायदा जब बात है तो जर्नल एंट्री में कहीं भी होगा तो पता है कहाँ करेंगे, ये क्रेडिट में करेंगे। इनकम हो गया तो income should be credited journal entry में। क्वेश्चन में जब बोला जाए ना कि आप एप्लीकेशन पे करिए तो एप्लीकेशन, अलॉटमेंट तो अलॉटमेंट। जब क्वेश्चन एकदम मान लो मौन रख लेता है ना क्वेश्चन, क्वेश्चन मौन का मतलब समझते हो, क्वेश्चन कुछ बता ही नहीं रहा कहां है, तो ऐसे सिचुएशन में आपको ऑलवेज एडजस्ट करना है इसको ऑन अलॉटमेंट। ऑन अलॉटमेंट कहां एडजस्टमेंट मारना है आपको, एडजस्टमेंट कहां करना है अलॉट। मैं जर्नल एंट्री अभी करूंगा, सिक्योरिटी प्रीमियम, फिर कॉल सिनेरियो है, धीरे धीरे मैं लेके चल रहा हूं और मैं थोड़ा स्पीड भी लेके चलूंगा। क्यों लेके चलेंगे सर स्पीड? क्योंकि ट्वेल्थ में आपको ये सारी चीजें कर रखी है। जिन बच्चों को आता है कहीं ना कहीं उनको लग रहा होगा कि सर ये तो बोरिंग है, इसमें टाइम आपने इन्वेस्ट कर दिया। मैं हर बच्चों को लेके चल रहा हूं जिनको आता हो चाहे नहीं आता हो, उससे कोई लेना देना नहीं। फिर भी देखा जाए तो थोड़ा स्पीड जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे उसको बढ़ाते जाएंगे, ठीक है। तो ये है हमारा सेक्शन 52 सबसेक्शन 2। बुक जो है सभी बच्चे अब धीरे धीरे मार्केट में अवेलेबल हो जाएगी बुक। लास्ट ईयर का अरेंज करो, जैसे भी करो, बुक है जे आर मोंगा और उसी से हम स्टार्ट करेंगे। क्योंकि क्वेश्चन मैं अभी तो मेरे अगर मुझे बोलोगे पूरा, अ, सिलेबस कराने तो मैं बिना बुक के करा दूंगा एग्जाम्पल लिख लिख के, लेकिन आपको फिर मजा ही नहीं आएगा उसमें। और सिर्फ बुक से काम नहीं बनने वाला, बुक के बाद फिर आपको पास्ट ईयर के क्वेश्चंस भी करने पड़ेंगे 10 ईयर से, वो कंपलसरी है। वो तो मान के चलो आपका अगर आपने पास्ट ईयर के क्वेश्चंस पेपर सॉल्व नहीं किए तो समझो फिर आपको इतना ज्यादा कॉन्फिडेंस नहीं आएगा।
भैया ये क्या था?